Hello students, this is CA Karishma Bansal from My Future Academy. अपन लोगों का सोल प्रोप्राइटर के मेरिट्स और लिमिटेशंस बाकी थे, फटाफट आज वो खत्म कर लेते हैं। मेरिट्स, एक सोल प्रोप्राइटरशिप के क्या क्या बेनिफिट्स है। सबसे पहला बेनिफिट है quick decision making. Quick decision making मतलब देखो, एक सोल प्रोप्राइटरशिप में एक ही बंदा होता है। अब वो एक ही बंदे के पास सारा फ्रीडम होता है कि वो उस पर्टिकुलर बिजनेस के सारे डिसीजन ले पाए। मोर ओवर उसको किसी से कंसल्ट करने की या किसी से परमिशन लेने की, किसी की साइन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और जो अपॉर्चुनिटीज़ है उसको फटाफट क्या बोलते हैं अपन ग्रास्प कर पाते हैं, क्योंकि ज़्यादा बोलते हैं ना लोग इन्वॉल्व नहीं है, तो अपॉर्चुनिटी को ग्रास्प करने में, पकड़ने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता और अपन लोग फटाफट उस अपॉर्चुनिटी को कैपिटलाइज मतलब उसको अपने बेनिफिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। चलो रीड कर लेते हैं। Enjoy freedom in making decision, no need to consult others, leads to timely capitalization of market opportunities. ठीक है। Second, confidentiality of information. Because एक पर्टिकुलर बिजनेस में एक ही बंदा है तो इसके जो दिमाग में जो इन्फॉर्मेशन है वो दूसरे बंदे तक नहीं पहुंचेगा और सारा बिजनेस का इन्फॉर्मेशन इसके पास क्या रहेगा, लॉक रहेगा। ठीक है, वापस समझ लो, because एक ऑर्गेनाइजेशन में यहाँ पे सिर्फ एक लौता बंदा है तो सारी इन्फॉर्मेशन उसके पास ही रहेगी और बिजनेस के जो सीक्रेट्स है वो बाहर लीक नहीं होंगे। तो sole authority enables to keep all the business information confidential, मतलब सीक्रेट रखना, किसी तक नहीं पहुंचना। डायरेक्ट इंसेंटिव, ये तो तुम लोगों को पता ही है कि भाई एक बिजनेस because ये बंदा अकेला है तो जो प्रॉफिट होगा वो भी ये पूरा कमाएगा और जो लॉस होगा वो भी पूरा ये ही बेयर करेगा। तो ये क्या है, डायरेक्ट इंसेंटिव मिलता है इसको अपने एफर्ट्स के, अपने इसने जो एफर्ट्स डाले हैं उसका जो रिजल्ट है डायरेक्टली इसको मिलता है। तो सबसे बड़ा बेनिफिट है सोल प्रोप्राइटरशिप का ये है कि आपके एफर्ट्स का जो बेनिफिट है वो दूसरे लोग नहीं कमाते, वो आप लोग खुद कमाते हैं। सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट, because एक ऑर्गेनाइजेशन में ये अकेला बंदा है, अगर ये कुछ अचीव करता है भाई तो इसको पूरा का पूरा ये बेनिफिट, भाई इसको ऐसा लगता है यार पूरा का पूरा मैंने अचीव किया है, तो उसको सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट, उसको खुद के ऊपर सेल्फ सेटिस्फेक्शन फील होता है, खुद के ऊपर क्या प्राउड फीलिंग होती है कि भाई मैंने अकेले ने खुद के बलबूते पे ये सब अचीव किया है। There is a personal satisfaction involved in working for oneself. The knowledge that one is responsible for the success instill self-satisfaction. ठीक है। Ease of formation and closure, ये तो अपन ने पढ़ा ही था कि भाई एक सोल प्रोप्राइटरशिप को बनाना, मतलब सोल प्रोप्राइटरशिप को रजिस्टर करना और बंद करने में बहुत कम लीगल फॉर्मेलिटीज़ इन्वॉल्व होती है। इस वजह से तुम लोगों का ये बहुत ईजी तरीका माना जाता है बिजनेस कंडक्ट करने का। ठीक है, तो एक बार वापस रिवाइज कर लेते हैं। Quick decision making, confidentiality of information, direct incentive, sense of accomplishment और ease of formation and closure. Limitations में क्या क्या है? लिमिटेशन में सबसे पहली लिमिटेशन है लिमिटेड रिसोर्सेज।
ये एक बंदा है, ये बंदे ने अपना ग्रॉसरी शॉप चालू की। हुआ क्या, उसके पास सिर्फ दस लाख रुपए थे, तो इसने क्या ये छोटी सी शॉप चालू की। तो इसके पास because ये अकेला बंदा है तो इसके पास जो रिसोर्स होगा वो भी लिमिटेड होगा। अब हुआ क्या, इसके सामने एक कॉम्पिटिटर आया जिसके अंदर तीन पार्टनर थे। वो तीनों पार्टनर ने मिलके क्या किया, दस दस रुपये डाल के, दस दस लाख रुपए डाल के तीस लाख का इन्वेस्टमेंट कर दिया और एक बड़ी सी ग्रॉसरी शॉप खड़ी कर दी। अब लोग क्या करेंगे, यहाँ पे ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं होंगे, यहाँ पे ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे। तो होता क्या है, एक सोल प्रोप्राइटरशिप का जो सबसे बड़ा लिमिटेशन है वो है limited resources. Resources are limited to his her personal savings and borrowings from others. Bank hesitate to extend a loan term, long term loan to a sole proprietor. ऐसा बोल रहे हैं, ये भाई मेरी बैंक है, ये बैंक में ये पार्टनर लोग हैं तीन और ये एक इंडिविजुअल है। ये, ये तीनों इस बैंक के पास गए, बोले हमको एक बिजनेस चालू करना है, हमको पैसा चाहिए। तो बैंक क्या बोलेगा, यार तीन बंदा है, अगर गपला भी हुआ तो किसी ना किसी बंदे से तो मैं रिकवर कर दूंगा। पर अब ये बंदा बोला कि मेरे को भी एक करोड़ रुपए चाहिए, तो बैंक क्या बोलेगा, यार एक बंदे को मैं अकेला एक करोड़ दूँ, मुझे क्या गारंटी, यहाँ पे तो ये तीनों की प्रॉपर्टी मिलेगी, यहाँ पे तो सिर्फ एक की प्रॉपर्टी मिलेगी। तो बैंक पे क्या होता है ना, हेजिटेट करता है जो सोल प्रोप्राइटर्स होते हैं ना उनको लोन देने में, लॉन्ग टर्म लोन्स देने में। ठीक है, आगे limited life of business concern, मैंने तुम लोगों को समझाया था। यहाँ पे जो ये ओनर होता है और जो उसका बिजनेस होता है उसको सेम माना जाता है, ये दोनों इक्वल है। ऐसा बोलते हैं अगर ये मर गया तो इसका बिजनेस भी ख़त्म, और अगर ये चल रहा है तो इसका बिजनेस भी ख़त्म। अगर ये इंसॉल्वेंट हो गया तो इसका बिजनेस को भी क्या डिक्लेयर कर दिया जाएगा, इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो ऐसा बोल रहे हैं डेथ, इंसॉल्वेंसी और illness of proprietor affect the business. इसीलिए जो इस टाइप का बिजनेस कंसर्न होता है सोल प्रोप्राइटरशिप, उसकी जो लाइफ होती है वो क्या होती है, लिमिटेड होती है। अनलिमिटेड लायबिलिटीज, थर्ड लिमिटेशन है अनलिमिटेड लायबिलिटी। ये बंदा है, ये बंदे का ये घर है, ये इसका बिजनेस है, बिजनेस में दस लाख रुपए पड़े और ये प्रॉपर्टी की वैल्यू दस लाख रुपए। हुआ क्या, इस बंदे ने ये दो क्रेडिटर्स से पच्चीस लाख रुपए बोरो किए थे। ठीक है, पच्चीस लाख बोरो करके उसने अभी अब, अब जब, अ, तुम्हारा बिजनेस क्लोज होना है ना, तुम्हारे पास पहले पच्चीस लाख थे, बिजनेस क्लोज होना है तब तुम्हारे पास सिर्फ दस लाख रुपए ही थे। तो हुआ क्या, तुम्हारा ये जो बंदा है जब बिजनेस क्लोज करने गया तो ये लोग पैसे मांगने गए, तो ये इसने बोला कि यार मेरे पास तो दस लाख रुपए ही है। तो ये क्या है, ये बोलेगा ठीक है तेरे पास दस लाख है तू हमको दे दे। इनके पास पूरा पूरा राइट है कि ये इसकी प्रॉपर्टी को भी बेच के अपने दस लाख रुपए और रिकवर कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे जो ठीक है, यहाँ पे क्या होगा कि भाई यहाँ पे वो उसकी मतलब लायबिलिटी जो है ना वो उसके बिजनेस पर्सनल एसेट्स को भी इंक्लूड कर सकती है। Creditor can recover the due not only from the business but also from the personal assets. तो यहाँ पे ये सबसे बड़ा लिमिटेशन होता है कि भाई मेरी लायबिलिटी अनलिमिटेड है, मतलब ऐसा नहीं कि मेरे बिजनेस में दस लाख है तो बस मैं दस लाख देके छूट जाऊँगा, नहीं भाई, क्रेडिटर्स अपना पैसा मेरी पर्सनल प्रॉपर्टी से भी रिकवर कर सकते हैं। इसको बोलते हैं unlimited liability. Limited managerial ability, यार ऑब्वियस सी बात है, एक कंपनी, एक सोल बंदा हर चीज़ में एक्सपर्ट नहीं हो सकता, तो उसकी जो मैनेजरियल एबिलिटी होगी वो बहुत लिमिटेड होगी, वो हर चीज़ में एक्सेल नहीं कर सकता। तो इस वजह से इसकी जो एक और लिमिटेशन है सोल प्रोप्राइटरशिप की वो क्या है, लिमिटेड मैनेजरियल एबिलिटी, वो हर चीज़ में एक्सेल नहीं कर सकता। जैसे पार्टनरशिप फर्म में, जैसे मैं और यशोदा दीदी, यशोदा दीदी कुछ सब्जेक्ट्स में अच्छे हैं, मैं कुछ सब्जेक्ट में अच्छी हूँ, तो उस वजह से हम दोनों का एक्सपर्टीज़ मिलके एक -MFA एक अच्छे लेवल पर पहुँच जाता है। बट अगर सिर्फ मैंने चालू किया होता तो मेरे कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो मैं इतनी उसमें अच्छी नहीं हूँ, तो मेरे लिए वो लिमिटेशन आ जाती है, यार इस पे मैं अब क्या करूँ। तो ऐसा बोला जाता है कि भाई बिकॉज सोल प्रोप्राइटरशिप पे एक ही बंदा इन्वॉल्व है और उसके पास सारी स्किल्स हो ज़रूरी नहीं है, तो एक लिमिटेशन बन जाती है कि एक बंदे के पास जो मैनेजरियल एबिलिटी वो लिमिटेड ही होगी। तो फोर्थ लिमिटेशन है लिमिटेड मैनेजरियल एबिलिटी। देख लो, limited resources, limited life of business और, uh, बिजनेस कंसर्न, अनलिमिटेड लायबिलिटी और लिमिटेड मैनेजरियल एबिलिटी। ठीक है स्टूडेंट्स, ये पार्ट यहाँ पे खत्म हुआ। कल से अपन लोग HUF से चालू करेंगे।